एक पीछे चाय दो प्रकार से एक तो सफलता की कोई फिक्स रेसिपी नहीं होती है सफलता की कोई फिक्स रेसिपी नहीं होती जैसे चाय बनाना है तो पानी लीजिए और उसको गैस पर चूले पर चड़ा दीजिए पानी पके दूद मिलाईए चाय पत्ती डाली अधरक डालीए चीनी मिलाईए अगर सुगर नहीं हुआ है नहीं तो फिर उसको चान के पीजिए चाय बनाने की फिक्स रेसिपी सफलता की कोई फिक्स रेसिपी नहीं होती है आपको हमने जो लक्ष निर्धारिन किया है वह हमको प्राप्त हो सके इसके लिए आपको कठिन परिश्रम तो करना ही पड़ेगा कठोर परिश्रम तो करना ही पड़ेगा लेकिन हर बार केवल कठोर परिश्रम करने से ही सफलता मिल जाए यह निश्यत नहीं है इसलिए मेरे उदाहरन शास्त्री होंगे मानस के पात्यों पर होंगे यह पहले ही मैं आपको बता रहा हनुमान जी से जामवंद जी ने कहा पवन तनेवल पवन समाना तुम पवन की बता हो पवन की समान हो बुधि विवेक विज्ञान विदाना तुमसे कोई काम कठें नहीं है तुम कोई भी काम कर सकते हो तुमारे पास बल भी बहुत है और बुद्धी भी बहुत है क्या क्या है बल और बुद्धी अब सफलता को इसी से जड़ा ना प्लिए केवल बल प्रियोग से सफलता मिंग जाए ऐसा नहीं है तो कभी बुद्धी का भी प्रियोग करना पड़ता है कभी ट्रिक काम कर लोग विध्यारती इसको इस पश्टता से समझते हैं किसी ट्रिक आप वो आपने मैद के लोग ट्रिकी मैद पड़ते हैं ट्रिकी मैद के जैसे व्यदी कडित गढीद में बड़े से बड़े जोड़ घटाना गुरा भाग को बड़ी सरलता से करना सिखाये जाता है वो ट्रिक है तो सफलता कड़े परिश्रम से तो मिलती ही मिलती है कई बार ट्रिक बहुत लगाना पड़ता है ट्रिक लगाना आना चाहिए आपको उधर्ण दे दू इस पश्ट हो जाएगा पूरा विशेग उद्धाटित हो जाएगा एक ग्रती रास्ते में जा रहा था और उसको पीछे से आवाज आई बचाओ तो देभाब कोई नहीं आगे लिए बचाओ एक पानी का भोतल पड़ा और उसको लगा इसमें से आवाज आ रही बचाओ बचाओ तो आदमी तुच्चु की मौन प्रियोक धर्मी होता है आदमी सारा सुठा देना चाहता है कई बार उसको लगता है कि यह उलजा है बोटल में कुछ तुछे उसने बोटल खोल दिया निकल गया भूत कहा तुमको मैं खा जाओंगा कहा यार यहीं नेकी का मतलब है तुम बंधे हुए थे तुमको खोल दि काम हमको लगाये रहो हम तुमको कठी नहीं खाएंगे सेवा करें काम में लगाये का इसके लिए कठिन भी शैता कता कि की हम समय लगे तो कहा सुनो तुम हमारा घर बहुत छोटा सा बना घर बनाओ तो तो पुरी दुनिया गुमाओ गुमाया पुरा देश गुमाओ गुमाया अब कितना काम बताए है विश्विद्याले मान लुविए तुझे सबन गया सब हो गया अब इसको लगा कि अब कि मैं सफलता आप परिश्रम से दिमाग लग तो क्या का लगा कि अब मार जाएंगे अब मेरे बस काम बचा नहीं इसको देख गया बना कुट्था जो पाला था पाल तो कुट्था कर सुनो बहुत इस कुट्थे की पूसी दी करो वह आज तक कर रहा है वह आज तक कर रहा है वह सीधी होगी क्या नहीं हो कि सफल्ता की फिक्स रेस्पी नहीं है आपको बहुत बार के परिश्रम से हैं अब बहुत बार ट्रिक से जारब से बहुत बार सारी साथ्ट्विक मार इसए मैं किसी ऐसे कि कत्य चर्चा नहीं कर रहा है और ट्रिक में आप कभी कोई गलत नसमे अर्थमत प्रवेश कराएगेगा सारे साथ्विक मार्ग जो न्याय की मार्ग हैं उसके अनुपूद आपको सफलता मिल सकती है आपने प्रशन पूछा कि हमारे उपर कल मेरा व्याख्यान था अपने सुना होता तो आपको इसका उत्तर मिल जाता है हम जो हैं उसको नहीं बनाने के अत्रिक था हमको सब कुछ बनाये जाने का प्रयास किया जाता है है कि उधिव द्यारती का कि मुझसे मैं में पादल हो जाओ गए कि नहीं पादल हो जाओं हम पर बताओ तो कि सुनीए इसलिए हो जाओंगा मा जायती इंजिनियर बनो नाक्टर बनो गुरुजी चाहते हैं सदय ढालने क स्ठी प्रइयस किया गया है और मैं बहुत जिम्मेदारी से बोल रहा हूं मुम सकता है लिसे सांचे में हम कौन है हम क्या बनना चाहते हैं हमसे कभी नहीं पूछा जाता है इसली लिए हमारे सफलता के मार्ग में बाधाँ आती है क्योंकि हम जो चाहते हैं उसके लिए हमारा मन हमारा शरीर हमारी गुध्धी हमारा विवे हमारा ग्लान तयार रहता है लेकिन जो दूसरे के हिसाब से हम बनना चाहते हैं उसके लिए हमारी कोई तयारी नहीं रहती है इसलिए सफलता का मूल मंत्र ये है हम जो बनना चाहते हैं पहले हम उसको बनना शुरू करें तो आपको उसमें जरूर से जरूर कोई न कोई मार्ग मिलता जाएगा आप अपने लख्ष को प्राप देखे आप तरह करी आप क्या बनना चाहते हैं दूसरा कोई तरह कोई कहरा तुम बीसी कर लो कोई करने एजी ले लो सबस्क्राइब तरह पर 50-45 मिनट से ज्यादा तिकता नहीं है यह ऐसी सनरचना हमारी है और उस कारण से चालिस मिनट जैसे होता है अपने आप हमारे पास कोई न कोई डाइवर्जन प्रकट हो जाता है अथवां प्रकट ना हो तो हम प्रकट कर लेते हैं हम प्रकट कर लेते हैं तो हमको जो है अपने रूची के अनुसार जीवन की दिंचरिया में कुछ ऐसे विशय रखने और चुनने होंगे जो हमारे अध्यन काल के अंतराल में हमारी सहायता कर सके अपने रूची और डाइवर्ट हो हम कोई न कोई उपाए कोई जैसे अब आपको सरल उधारन दे रहा हूं निरंतर अध्यन ने किया जा सकता है मैं भी पढ़ाद लिक कर आया हूं इसलिए बता रहूं आप सोचिए कि हम तीन GTA घंट लगातार पढ़ते रहें यह संभव मुणा नहीं है मन है मस्तिसक है वो वो पढ़ेंगे और भी पढ़ेंगे तो भी वह बस और्नमेंटल होगा बस जिसे ऐसे वह आएगा में कुछ वह कोरम पूरा होगा कोरम ने पूरा करना है पढ़ने का सीधा अर्थ होता है जो पढ़े वह हमारे हिल्ए में इस्थापित हो जाए वह अस्थाई रूप से मन घृत्य में आ जाए हैं है Hai अपने रूची की अनुषार अध्यन काल्ब के अंतराल को देवश्थित करना है कैसे करेंगे कि की सुन सब मेजिए सुन सकते हैं की इस मेर्म सब्सक्ण होती के अपने अब संकट क्या है वो बता दो अब जब संगीत सुनना सुरू करेंगे गंटे बाद तो कई घंटा संगीत इसको पुना अपनी विवस्था में लोट आना है इसको कहते हैं रिफरेस्मेंट सुख है कि गहीं बोटन हो घंटा जब रिफरेस्म हो गएं है तो आपको पुना अपनी विवस्था में लौता मारे मरके मित्रहे हमारा कोई साती है हमारा कोई सयोगी है अमारा कोई बहुत ऐसा वेक्थी इससे बात करके कुछ होते है बात कर लेके को इतना सतअधी दूआ के आपको इस परश्चुए से माने नहीं स्किर्टौ सूंए खरते हैं अब आपकी माने आपको डाटा घर्टा 53 क्या आपको मन में आता है क्या कि इसको डाट दूए अथवा आता है तो क्या उसी छड़ नहीं आता है कि ये महापाप है आता है इक नहीं हम अब तै कर लेते हैं कि नहीं ये बहुत गलत है ये अपराद है मा डाट सकती है बेटा मा को डाट नहीं सकता है तो हम गलत चीज को उपर से गलत न मानें एकदम स्थापित कर लें ये एकदम गलत है और जब किसी को मान लेंगे ये एकदम गलत काम है मेरा विश्वास है आप उस कारे में प्रवित्त होई नहीं सकते हैं कोई दुनिया की ताकत आपको उसमें प्रवित्त नहीं कराएं आप उसको पहले मानिए पूरा गलत है, हम उपर उपर मानते हैं, और थोड़ा सही, थोड़ा गलत, थोड़ा अगला प्रस्नुशी से जुड़ा हुआ है, उसी से जुड़ा हुआ है, हमने एक विवस्था तुरंत लगा दी, अपने को बचाने के लिए, उत्रियता यूग था, उसमें राम होते थे, यूग जैसा कोई व्यक्ति है, विवस्था है, उसका भी कोई धर्म होता है, उसका भी कोई धर्म होता है, धारन करने का विशे धर्म है, आपको कई बार मैंने पताया, यह कोई यूग सापेव्ष प्रश्ट नहीं है, धर्म की जो रचना हुई है, यह रचना नहीं हुई ह धर्म श्रिष्टी के साथ उत्पन्न हुआ है धर्म कोई रचना की विवस्था नहीं है पंथ रचना की विवस्था है पंथ इसकी एक पूजा पद्धती जिसका एक प्रवर्तक जिसका एक कोई नियम जिसकी कोई एक पुष्टक जिसका कोई एक दिवस्था, जिसके उद्य का कोई तिथी, जिसके उद्गातन की तिथी, वो कौन है? उपन्त है, जो चिर है, सनातन है, कोई उसका जनमदाता नहीं है, कोई उसकी तिथी नहीं है, कोई उसका काल नहीं है, किसी सीमा में नहीं बदा है, वो क्या है? वो धर्म है इसलिए किसी confusion किया है वो सनातन धर्म है उसका नाम सनातन है उसका नाम हुआ तो बाद में हिंदु सर्द आया आप लोग पढ़े निके आज भी पंजाब में परंपरा है अब हिंदू सिख ने हिंदू अपने बड़े बेटे को सिख धर्म को सौप आज भी आप जाके पता करें नेरी बाता सत्त ने लिए किसके रक्षा के लिए धर्म की आज भी कि युवा धर्म कि युवा धर्म की परिभासा सुन ली जाए तब तो समझ में आ जैका युवा धर्म क्या हैं थे उपनिशत्कता है मैं यह-धीव जह रहा हूं नहीं कίे जैत्शत्र युव स्खस्व युवा यूवा की परिभासा है उपनिशद हो सकता है मैं इधर उद्धर हो रहा हूँ नहीं तैतरी उपनिशद में है यूवा स्यात साधु यूवा यूवा कैसा हो साधु मने केश वेश अस्रम प्रोचन भजन नहीं नहीं तो यूवा धर्म है क्या है अपने को साधना किस के लिए स्वयम के लिए परिवार के लिए समाज के लिए और राष्ट के लिए युवा अब्रफ क्रिना की स्वेयं के लिएавать के लिए और क्रंश उस प्रक्रिया के बढ़ाते बढ़ाते समस्ति जाना साधने कैभ में अक्याद करने को साधने का नाम है यह यह है कि जो मने भगवाल के तरितर के निसे में बताएна कि युवा माने कर्मठता यह युवा धर्म है कर्मठता पुरुशार युवा मने क्या है क्यों विभाजन किया गया हमारे अंदर जो उर्जा वहां संचित होकर किसी श्रेष्ठ कारें में संचे का ठीक यह क्या है कि युवा धर्म समय पालन समय का सयोजन चाहे युवा 2 धर्म जातört इसको ही करना पड़ेगा बाकि कोई करता उसके भरात समय तिसके परात मया पर्त शबैन को थो कोई सभ्यूजन नहीं करना है मिल जाये तो खाली कि यह नहीं तुम पड़े रहे कि पुरुषारत भी नहीं हो सकता है हमारे पास इसमें उर्जा है तो करमचता एक ऊब मैं अनुशाशन यूवा धर्म है अधर्म अन्याय और निजिक संगर्श करना देखना नहीं अन्या आखों के सामने हो रहा देख रहे हम जितना भी हो सकता प्रणाम कारी नहीं होगा वह अलग विश्ए है प्रणाम आवे नावे हम उसके साथ संघर्ष करेंगे तो यीवा का धर्म है वर्मचर्य का जो विश्य है है त midnight पचीश-बिचीश वर्श आश्रम आश्रम का है यह प्रहकयर स्रह फिर ग्रहस्थ आस्रह फिर वानप्रash PM6 और फिर सन्यास्म पचीशव देज जो और सकी आधर्श कल्पना आयूकिकी वैसे हमारे शास्तर में बड़ी इस्पष्ट धारणा है ब्रह्मचर्य की आश्त्रम तो इस त्रिष्टी से बाता गया कि वह ब्रह्मचर्यत आश्त्रम जो है वह उर्जा का अपार इसको वह जहां से एकदम समझ लीजिए वह पावर प्रोजेक्ट है जहां बिजली बनती है जो बिजली बनने का स्थान है वह वह अवस्त्रम ब्रह्मचर्यत्रम वह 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 बिजली बनने का उसे वह उसको बढ़ाना पड़ेगा अब 35 तक ले जाना पएगा अब विद्यारती बैटे आपके सामने कोई ऐसी छुपा छुपी बात करने के कोई आफ्षकता नहीं है त तेज है कि पुडें जो है वा आपकी उनिजाय वापका देज है असे तो पूर्णे जब वेंस संग्रहित रहती है इनवर्टऩार अ ह्यां जांत्र dispकर ग्रजिक वह वह कि तो कि इतिस आफ्रांट मैं मृ और अपने यहां प्रम्मचर्यत विवा आपे पर्षात्र भंग नहीं होता है इसको इसपश्ट मां दीजिए बड़ी बाद बोल्ला हों है हुआ यह स्थाफित सिद्धानते है एक दूसरी मन देखें हमको देखें हाँ दिवाह के परश्यात्वी ब्रह्मचर भंग नहीं होता है बनस्पत कव आप एक पत्नी का व्रत लिए रहें बस आप एक नारी के प्रति नारी अपने एक प्रूश के प्रति ब्रह्मचर खंडित यह शास्त्र सम्मत है इसका पूरी दुनिया में कहीं पर कोई जोड नहीं कोई काट में उप्रमचारी रह सकते हैं आप जिस अर्थ में कहे थे मैंने उस अर्थ में मैंने बता दिया है वो हमारी उर्जा है, वो हमारा तेज है, वो संचित होना चाहिए, उससे बड़ा से बड़ा काम करेंगे, चेहरा बुजा बुजा नहीं होना चाहिए, चेहरा लटका हुआ नहीं होना चाहिए, माते पर एक तेज होना चाहिए, चेहरे पर एक तिप्विता होनी चाहिए, क्योंकि हम उस समय अपने लक्ष को साधने के लिए लगे रहे हैं वह लक्ष को साधने में सहायक बनेगा वह आपकी तेज है वह आपकी उर्जा है इसलिए उसका संच्छ वह आश्रम में अनिवार्य है जिसको 25 से दस्वाल में बढ़ाने का अग्रह किया हूं वह परिस्थित कि काल साथे परिवरतन है 25 से लेकर उसको 35 तक बढ़ाया जाए 35 वर्षी 35 जाने जब तक विवाल नहीं है आज कल 35 में शुरूए हो रहा है इसलिए